राष्ट्रीय शेक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षन परिशत की केंद्रीय शेक्षिक प्रवध्योगी की संस्थान दोरा प्रस्तु थे किशोर बच्चों हेतु मनोरंजन और ज्ञान से भरपूर रेडियो पत्र का किशोर जगत इस शंखला में सुनते हैं कारिक्रम यमुना भागतीन पहाडों से लहराती बलखाती यमुना अब मैदान पर आ चुकी है कई जगह नदी के बेहत चौड़े पाठ हैं प्रक्रती से छेड़ छाड़ का खम्याजार लोगों को भुकतना पड़ रहा है यहां यमुना नदी पर लोगों की निर्भरता का विस्तार होता जा रहा है हम खड़े हैं दिल्ली की डहलीस पर आगे आगे देखिए यमुना कैसे जन जीवन को प्रभावित करती है अरे सुभईया हाँ देखो आज जल्दी निकलना है नाश्ता कर लेते हैं और तुम ऐसा करो बोतनों में पानी भर लो जी अच्छा ठीक है मैं भरता हूं पानी आओ हम लोगों ने यमुना के साथ साथ चलना शुरू किया मैदाने इलाकों के ओर यहां यमुना में पानी कम हो गया था केवन निचले तल में ही पानी बै रहा था क्योंकि ज्यादा पानी नहर में डाल दिया गया था यमुना के दोनों ओर कई शहर हैं पश्चिम में जगाधरी यमुना नगर अंबाला करनाल पानी पत कुरुक्षेत्र वगयरा यमुना नगर में पेपर मिल प्लाइबोर्ड वनस्पति घी के कई छोटे बड़े उद्योग हैं चीनी मिल भी है अच्छा उद्योगों के विक में सहारनपूर और मुजफर नगर दो पुराने शहर हैं अच्छा यहां भी पेपर फरनीचर गोड़ और खांटसारी से जुड़े कई उद्योग हैं भाई यहां चीनी मिले भी है यमुना के दोनों और का मैदान उपजाओ है यहां चावल और गेहूं दोनों बड़ी मात कि अपने तेज बहाओ के साथ पहाणों से कंकर्ड पत्थर मलबा मिट्टी आदी लाती है अच्छा मैदानी भागों में धलान कम होने के कारण नदी की गती मंध हो जाती है जी और नजाने कब से यमुना नदी भी अपने साथ लाइवे मिट्टी जमा करती आ रही है वो तो है नदी की इस प्रक्रिया से मैदानों का निर्मान होता है मिट्टी के जमाव ने नदियों के बहाव की दिशा को निर्धारित किया है जमाव से अंबाला के आसपास के क्षित्र उंचे हुए हैं इसी कारण सत्लोज तंत्र की नदियां दक्षन पश्चिम की ओर बहती हैं गंगा तंत्र की नदियां दक्षन पूर्व में बहकर बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं क्या यमुना नदी के जमाव से हां यमुना नदी के जमाव ने सत्लोज और गंगा नदियों के बहाव को दो भागों में बाड़ दिया दो भागों में वरना उत्तरी भारत के मैदानों में पानी की कमी नहीं होती हैं यमुना के साथ-साथ हम दिल्ली की ओर चलती रहें कि दोनों और गाउं पास-पास पसे हुए हैं हर्याना के सभी गाउं सडकों से जुड़े हुए हैं लेकिन उत्तर प्रदेश में ऐसा कम है कुछ दूर चलने के बाद अंबाला दिखाई दिया जो यमुना के पश्चिम में है अंबाला एक बड़ा शहर है यहां कई कारखाने हैं और यहां एयर फोर्स का एक बड़ा केंद्र भी है अंबाला जीटी रोड पर है अच्छा सुभाईय जानते हो जे जीटी रोड यानि गान ट्रंक रोड और यमुना दोनों समानांतर है दोनों अच्छा जीटी रोड को बादशाह शेरशाह सूरी ने बनवाया था जे आजकल यह सड़क नेशनल हाईवे नंबर एक कहलाती है नेशनल हाईवे नंबर एक हां पहले यह सड़क पेशावर और कोलकाता को जोड़ती थी अच्छा करनाल और यमुना से कुछ दूरी परस्थित है, दोनों ख्षेत्रों में चावल और गन्ने की खेती होती है, यहां से यमुना धीरे धीरे बहती हुई पानीपत की और बढ़ती है, पानीपत बहुत सी आइतिहासे कहाणियों से जुड़ा है, आजदा मैंने भी कहाणियों पड़े है अच्छा हां इसी रास्ते से काफी लोग भारत आये इसी मैदान में कई लडाईयां लड़ी गई कुछ जीते कुछ हारे भाई ये लडाईयां यमुना के आसपास हो जे अच्छा मैं तुम्हें बता दूँ पानीपत की तीन लडाईयां मशूर है पहली लडाई बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच सन 1526 में हुए ठीक है ना बिल्कुल ठीक लडाई में बाबर की जीत हुए भारत में पहली बार मोगलों का राज्य स्थापत हो दूसरी लडाई सन 1556 में अफगानिस्तान के राव हेमू और अक अकबर की जीत हुई हां हां तीसरी लडाई सन 1761 में एहमद शाह अबदाली और मराठों के बीच हुए इसमें काफी लोग मारे गए सुबईया पानीपत जीती रोड पर वसा हुआ है जी ये हद करगा उद्योग का एक बड़ा केंदरा है आज पानीपत ओनी और सूती कपड़े फौच के लिए कंबल चादरों वगएरा के लिए मशूर है अच्छा गर्मियों में जमुना की रेती में तर्बूज और खर्बूजे हो गाय जाते हैं जिनका जायका कुछ अलगी होता है मुझे बहुत पसंद है अच्छा यहां की रेती का प्रयोग भवन निर्मान में भी होता है स्थानिये लोग हर्याणवी भाषा बोलते हैं जो खड़ी बोली का एक रूप है जे दोपहरी में आराम धाबे पर खाना मक्षन दाल फ्राई सबजी दही और चपाती मजा आ गया पर एक बात है यहां दूद से बनी काफी चीज़े मिलती है जोके दूद की यहां बहुत आयत है यहां के लोगों में एक कहवत प्रचलित है कौन से ऐसा देशINA नितदूद दही का झाना आनन मजा सुनकर बहुत मजा आया और दूद दही खाकर भी हाँ बहुत मजाया आनन्द आ गया पानीपत से दिली का सफर लगभग ढ़ाई घंटे का है आने जाने के काफी साधन है जीटी रोड हार समय व्यस्त दिखाई पड़ती है हमने रास्ते में देखा कि यहां बस्तियां अधिक सघन है जगहा जगहा छोटे बड़े काफाने है भाई दिल्ली और हर्याना की सीमा की पहचान करना कठिन है हाँ एकदम मिली हुई है यहां सौड़कों का एक जाल सा मिछा हुआ है दिल्ली में हम बस अड़े पर उत्रे यमुना पासी में बहती है यहां से वजीराबाद के पुल पर पहुँचे यह पुल बराज का भी काम करता है यह अठारासो साट के दशक में अंग्रेजी शासन के दौरान बनाये गया था आने जाने के लिए सडक दूसरे दिल्ली से कोलकता की रेलवे लाइन को जोड़ना तीसरे पानी को रोक कर दिल्ली के लिए पेजल का इंतजाम यह तीनों काम एक ही पुल से हो गए कुछ समय के लिए पुल पर खड़े होकर यमुना के पानी को देखा एकदम साफ और स्वाच पक्षी पानी में तैर रहे थे हैं वजीराबाद से यमुना के साथ साथ चले कुछ फासले पर छोटी पहाड़ी दिखाई दी सुभईया से मैंने पूछा अरे बैसुभईया हाँ दादा यह पहाड़ी का सिलसला कैसा है दादा यह अरावली परवत श्रंखला का पूर्वी छोर है कुछ आगे चले चट्टानों के बीच से गंदे पानी का नाला दिखाई दिया जो यमुना को प्रदूशित कर रहा था यहीं से यमुना मलिन होने लगती है यहाँ पानी का रंग बदलने लगता है यहाँ यमुना कुछ लज्जिस से दिखाई दे रही थी जैसे कोई बड़ा आगात लगा हो इसी बीच मुझे महसूस हुआ कि वो खुद कुछ कहना चाहती है मैं यमुना गंगा की सखी सूर्य की पुत्री कालिंदी यमुनोत्री से चली थी पांक-छे सो किलोमेटर के सफर तक मैं स्वच रही लेकिन दिल्ली ने मुझे सिवरज वन नगर की गंदगी का वाहन बना दिया मुझे स्वच्च करने की अनेक योजनाय का र्यानवित हुई लेकिन मेरी हालत में कोई बदलाव नहीं आया शायद दिल्ली गंदे पानी का बंदुबस्त ठीक से नहीं कर पाई समाज में नदियों का मान सम्मान तो सदा से ही रहा है कभी इंसान ने नदी को देवाले बनाया कभी राजशाही का अंग शान और शौकत का हिस्सा बनाया कभी रक्षा की दिवार बनाया और कभी विकास का माध्यम तो कभी मनुरंजन का केंदर बनाया मोगलकाल में बादशाह शाजहा ने मेरे पश्चिमी किनारे पर लाल किला बनवाया चारों ओर रक्षा के लिए नहरे निकाली चांदनी चौक जैसे बाजार बनाए बाजार के बीच से नहरे बनाई मैं उस समय शाजहाना बात की आन थी शान थी, जान थी लिकिन आज यमुना भागतीन अभी आप सुन रहे थे ये कारेक्रम आलेक एवं विशै सह्योजन अक्तर हुसैन आलेक परामर्ष डॉक्टर माध्वी कुमार कलाकार नीरज शर्मा राजश्री त्रिवेदी और प्रवीन शर्मा तक्निकी निर्देशन सतीश लाडे ध्वन्यंकन दीपक पांडे निर्मान सह्योग दाउ दयाल चतुर्वेदी तथा निर्मान एवं तस्तुती अजीत होरू अभी आप सुन रहे थे ये कारेक्रम थे ये कारेक्रम थे ये कारेक्रम